हेलो फ्रेंट्स वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल नौलेज बदालोग सिंग राचूत में आज मैं आपको SSC MTS 2018 और SSC CHSL 2018 के ऑनलाइन फॉर्म कब आएंगे इसके रिगार्डिन कुछ इन फॉर्मेसन देना चाहता हूं जो कि SSC ने खुद बताया है अब SSC खुद कैसे बताएगी वह मैं आगे आपको बताऊंगा वो सारी चीज़ें बने रही है हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक और चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर जो ससी का केलेंडर था 2018-19 का उसमें 19 जनवरी इसमें डेट दी गई है कंबाइं हाय सेकेंडरी लेवल 10 प्लस तू दो यह टारे के टीर बन की ओनलाइन नोटिफिकेशन आने की यानि आपके इसके अकोर्डिंग 19 जनवरी 2019 को आपका ओनलाइन जो है नोटिफिकेशन आना ह और 19 जनवरी से 18 फरवे तक आपके जो है नोटिफिकेशन आने के बाद में फॉर्म फिल होना इस पूरी डेट के बीच में बट ऐसा नहीं है अभी मैंने एक RTI डाली है RTI डाली थी आज आज ही RTI डाली थी और आज ही उसका आंसर भी आ गया है देख लेते हैं पहले RTI मैं क्यों सब्सक्क्राइब मुंगां और मैं आपको क्या क्या बताने बाला हूं-पहला क्यों सब्सकेंस ऑने एकन सब्सकेशनसरा mae पूछ टाया या month of the notification of SSC CHSL 2018 तीसरा पूछा था expected exam date या month of the notification of SSC CHSL 2018 या नहीं मैंने SSC MTSL 2018 का notification कब आएगा SSC CHSL 2018 का notification कब आएगा और SSC CHSL 2018 का exam कब होगा इसके regarding में एक RTI डाली थी आपको हम बता देते हैं देख लीजे आप यह RTI का answer भी है चार जनवरी को मैंने आज करीब दोपहर में तीन या चार बड़े RTI डाली और आज ही चार जनवरी को आप देख सकते हैं इसमें answer भी आ गया है आप आप देख पा रहे हैं तो SSC इस बात को तो मानना पड़ेगे कि RTI का जवाब सबसे पहले देता है कोई भी डिपार्टमें या कोई भी मिनिस्टी तनी जल्दी नहीं देख सकता है answer इस चीज में तो SSC तेज है बाकी exam वो करा पाए ना करा पाए अब उन्होंने answer आप देख सकते सिर्फ इतना सा दिया है fresh dates are to be fixed यानि कि तीनों exam की चाहो SSC MTS 2018 हो SSC CSL 2018 हो और इसके लाभा SSC CSL 2018 का जो exam date या मन्त है वो आपको fresh date के साथ में आपके सामने लेके आएगा तो बात यह उठती कि अब जो notification यह आप देख सकते हैं आप दिया गया है SSC CSL 2018 के regarding यह अब आएगा कि नहीं इस से बिल्कुल इस RTI से बिल्कुल clear हो गया है कि 19 जनवरी को जो लोग wait कर रहा है यह बहुत सारे लोग बता भी रहा हैं बहुत सारे मैंने YouTube पे देखे हैं notification आएगा वाकि आप पढ़ते रही है हम डेली एक RTI डेली एक या दो दिन में हमें एक RTI डालते हैं जिससे इन तीनों एक्जाम के regarding हमें कोई इनफोर्मेशन पता चलेगी तो RTI से आपको पता है जो भी notification आता है SSC उससे पहले ही चीज़े किरियर हो जाती तो जो भी news आए तो आप यह क्लियर समझिए कि SSC CHSL 2018 का एक्जाम 19 जनवर इको नहीं आएगा बात करते हैं SSC MTS की SSC MTS 2018 का जब भी notification आएगा हम आपको सबसे पहले बताएंगे इसलिए हमारे चैनल को सबसार भी कर लिए और वैल आइकन को भी प्रेस कर लिए ताकि वीडियो सबसे पहले प सबसे नहीं आएगा और आपको सबसे पहले बताएंगे वीडियो अच्छा लगाओ तो पर लाइक करिएगा कॉमेंट्स करिएगा कोई डाउट है से अपने दोस्तों के साथ बता दिएगा कि तीनों एक्जाम की जो भी है भी है नोवमबर में आने वादा नोटिकेशन कि नहीं आया भी है नोलसीट के सात गाएगा मिलें के आपको नेक्ट वीडियो में Thank You सो मन जय हिन जय भारत